नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल aloksvlog पर। दोस्तों, इस समय गर्मियों का प्रकोप और उसके बाद धूप की जो तपिश है वो आपके यहाँ कैसे है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों से कर रहा हूँ, क्योंकि है क्या कि मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान हूँ और मेरे साथ-साथ मेरे ये पौधे भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं इस धूप से और इस तपिश से। आज मैंने क्रोटन के प्लांट की शिफ्टिंग की। मैंने इनको ऐसी जगह पर रखा था जहां पर इनको सुबह शाम की थोड़ी-थोड़ी सनलाइट मिलती थी और पूरे दिन मेरे पौधे शेड में रहते थे। लेकिन वो जो सुबह और शाम की अब धूप हो रही है ना, सुबह 7 बजे के बाद ही ऐसी तपिश होती है धूप के अंदर कि वो इन कोमल पत्तों को बिल्कुल जला कर रख दे रही है। तो अगर आपके प्लांट के भी पत्ते जल रहे हैं तो फ़ौरन शिफ्टिंग कर लीजिए, वरना बाद में आपको पछताना पड़ेगा। क्रोटन के प्लांट में जैसे ही पत्तियां कम होती हैं तुरंत ही ये प्ला-, पौधा मरने के कगार पर आ जाता है। ऐसा नहीं कि नीचे से फिर ये, अ, नए पप्स निकालेगा, न्यू पत्तियां निकालेगा, कभी-कभार ऐसा होगा। वरना अगर पत्ते कम हुए और प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस इसका बाधित हुआ तो पौधे की ग्रोथ भी बाधित हो जाती है। पहला काम आप ये कर लीजिए। वैसे तो ये पौधा एटमॉस्फेयर सेटर प्लांट है, मतलब एक बार इसको जहाँ पर रख दिया जाए उस वातावरण के साथ ये सामंजस्य स्थापित कर लेता है, और जब इसको हम दूसरी जगह पर शिफ्ट करते हैं तो कभी-कभी ये स्ट्रेस में आ जाता है। लेकिन पौधा जल जाए उससे अच्छा है कि एक आध दो दिन स्ट्रेस में रहकर ये नए एटमॉस्फेयर या फिर नए वातावरण के अंदर सामंजस्य स्थापित कर ले। दूसरी चीज़, बिल्कुल भी पानी देने में लापरवाही मत कीजिए। सुबह शाम अगर दोनों टाइम पानी देना पड़ रहा है तो दोनों टाइम पानी दीजिए,
पर आपका पौधा किसी भी कीमत पर अंडर वाटरिंग नहीं जाना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखिए। अगली जो चीज़ करनी है, पानी देते देते इनकी ऊपरी सतह जो है वो बिल्कुल सख्त सी हो जाती है। और होता क्या है कि जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो ड्रेनेज होल से तो निकलता है, लेकिन ऊपर से उसका वाष्पीकरण नहीं हो पाता है। इसके लिए समय-समय पर मिट्टी की गुड़ाई कीजिए और साथ ही साथ जो एरेशन, मतलब ए, मिट्टी का एरेशन होता है वो प्रक्रिया भी बाधित होती है, जिसकी वजह से पौधे की ग्रोथ पर और उसके शाइनिंग पर इफेक्ट पड़ता है। तो समय-समय पर मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करते रहिए। मेरे पास जितने भी क्रोटन के पौधे हैं, मैं कोशिश ये करता हूँ कि समय से उनके अंदर, अ, खाद पानी वगैरह भी प्रोवाइड हो जाए। और खाद में अगर बात करी जाए तो इसे मैं ऑर्गेनिक ही रखने की कोशिश करता हूँ। मिट्टी, अ, आपके इस क्रोटन के प्लांट को एसिडिक सॉइल पसंद है तो कभी-कभार इसको एसिडिक सॉइल युक्त फर्टिलाइज़र देता हूँ, जैसे नींबू के पानी का फर्टिलाइज़र हुआ, संतरे के पानी का फर्टिलाइज़र हुआ, या फिर कभी-कभार तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि जैसे सेब के छिलके हैं तो उनको भी 48 घंटे के लिए भिगो कर रख दिया तो उसका पानी दे दिया।
आप जो नेचुरल विनेगर होता है उसे भी एक चम्मच एक लीटर पानी के अंदर डालकर अपने पत्तों पर भी स्प्रे कर सकते हैं और साथ ही साथ जड़ों में देंगे तो बहुत बड़ी बढ़िया जो प्रभाव होगा वो आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ मैं सीवीड भी अपने पौधे को प्रोवाइड करता हूँ। सीवीड एक नेचुरल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है जो समुद्री घास के शैवाल से तैयार किया जाता है। मैं हर दूसरे तीसरे महीने ये जो वर्मी कंपोस्ट है इसे मैंने अपने गवर्नमेंट फार्म से ख़रीदा है। हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा गवर्नमेंट फार्म है जहाँ पर वर्मी कंपोस्ट तैयार की जाती है, तो वहीं से मैं लेकर आया हूँ। तो लगभग एक से दो मुट्ठी मैं अपने हर पौधे में हर दूसरे तीसरे महीने देता रहता हूँ। और जब मुझे लगता है कि मेरा पॉट फिल होने वाला है तो ऊपर से मैं थोड़ी सॉइल निकाल लेता हूँ और फिर अपने पौधे को खाद देता हूँ। लेकिन दूसरे तीसरे महीने मैं ये खाद ज़रूर देता हूँ और हर पंद्रह से बीस दिन के अंतराल पर मैं अपने पौधों में लिक्विड फर्टिलाइज़र ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करना बिल्कुल भी नहीं भूलता। थोड़ा शादियों में व्यस्त शादी में व्यस्त हो गया था जिसकी वजह से मेरे पौधों ने बहुत सफ़र किया, लेकिन अब मैं थोड़ा फ्री हूँ तो फ्री माइंड से अब अपने पौधों के दोबारा से देखभाल कर रहा हूँ। धीरे-धीरे करके मेरे पौधों में तो आपको फिर से वही रौनक वही चमक दिखाई देगी। हालांकि मेरे पौधे बहुत ही स्वस्थ हैं और काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहे हैं। वर्मी कंपोस्ट की खास बात ये होती है कि इसकी तासीर ठंडी होती है गर्मियों के लिए, ये बहुत ही बढ़िया खाद है, तो आप इसको प्रोवाइड कर सकते हैं। एक मेरे व्यूअर ने पूछा था कि क्रोटन को घना कैसे करें, तो क्रोटन को घना करने के लिए आप उसकी ऊपर से पिंचिंग कर सकते हैं। अगर आपकी ब्रांच बहुत पुरानी और लंबी सी हो गई है तो आप उसको कट कर दीजिए, नीचे से न्यू ब्रांचेज आएंगी और आपका पौधा घना बन जाएगा। इसके अलावा बहुत ज़्यादा खाद वगैरह देकर आप अपने पौधे को घना नहीं कर सकते, सिर्फ पिंचिंग और हल्की सी कटिंग आपके पौधे को घना ज़रूर बनाएगी। इसके साथ साथ अगर आप पौधे आपके पौधे को पोषण पूरा मिलेगा तब भी आपका पौधा धीरे धीरे करके घना बन जाएगा, क्योंकि पौधा पत्तियों से ही घना बनता है और पत्तियां तब आएंगी जबकि आप पौधे के रख-रखाव और उसकी पोषण संबंधी सारी आवश्यकताओं को पूरा करेंगे। आशा है आप लोग एक पेन लेकर एक कॉपी के अंदर ये सारी चीज़ें लिख लेंगे जो भी वीडियो में मैंने पूरा दिखाया। और मैं इस वीडियो को अब यहीं पर एंड करता हूं। आप लोग अपने क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं आंसर करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि एक-एक व्यक्ति को जाकर आंसर करना थोड़ा सा मुश्किल पड़ जाता है। इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.